केलीबाग चौड़ाईकरण को लेकर सर्वोच्च न्यायालय तक चली लड़ाई के बाद अब मनपा द्वारा चौड़ाईकरण में बाधा बनी संपत्तियों को भले ही उखाड़ फेंका जा रहा हो, लेकिन किराएदार दुकानदारों ने फिर एक बार हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। याचिका पर लगातार सुनवाई की जा रही है। इसी बीच अब हाईकोर्ट कार्यालय की ओर से कुछ आपत्ति उठाई गई, जिसके बाद न्यायाधीश सुनील शुक्रे और न्यायाधीश अनिल किल्लौर ने अगली सुनवाई तक आपत्तियों का निवारण नहीं किए जाने पर याचिका खारिज करने का अल्टीमेटम दे दिया।
महानगर पालिका की ओर से पैरवी कर रहे अधिवक्ता जैमिनी कासट का मानना था कि लगभग 30 के करीब दुकानदारों ने याचिकाएं दायर की है, जिन पर अदालत ने जबरन खाली कराने पर रोक लगा रखी है। मामले का शीघ्र निपटारा नहीं होने के कारण चौड़ाईकरण की प्रक्रिया पर असर पड़ रहा है। अदालत का मानना था कि याचिका में तकनीकी मुद्दे हैं, इसे लेकर होने वाले फैसले का असर पूरे राज्य पर पड़ेगा, अतः तकनीकी मुद्दे पर पूरी सुनवाई जरूरी है, जिसके लिए पर्याप्त समय भी आवश्यक है। कई किराएदार दुकानदार याचिकाकर्ताओं का मानना है कि भले ही विकास एजेंसी द्वारा संपत्ति धारकों से संपत्तियां अधिग्रहित कर ली हो, लेकिन टेनेंसी एक्ट के अनुसार किराएदार होने के कारण उनका अधिकार अबाधित है। उन्हें किसी तरह का मुआवजा नहीं मिला है। यहां तक कि उनके व्यापार को लेकर कोई निर्णय एजेंसी द्वारा नहीं किया गया, जिससे इस संदर्भ में सर्वप्रथम निर्णय होना चाहिए। सुनवाई के दौरान मनपा की ओर से पैरवी कर रहे अधिवक्ता कासट ने कहा कि महानगर पालिका ने एमआरटीपी एक्ट की धारा 126 के अनुसार भूमि या संपत्ति अधिग्रहण के नियमों का पूरा पालन किया है। कानून अधिग्रहण कर संपत्ति धारकों से खरीदी बिक्री का व्यवहार किया गया। तकनीकी मुद्दा होने के कारण हाईकोर्ट की ओर से लगातार अंतिम सुनवाई की जा रही है, किंतु इसी बीच अब कार्यालय की आपत्ति आने से गुरुवार को अदालत ने उक्त आदेश जारी कर दिए।